हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट सिक्स वीडियो है और पार्ट सिक्स वीडियो में प्रश्नावली 8 ए पे है और क्वेश्चन नंबर है 32। क्वेश्चन में कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, ए बी बराबर 24 सेंटीमीटर और बी सी बराबर 7 सेंटीमीटर है, निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। चलिए देखते हैं एक एक करके। चलिए तो मैं यहाँ पर समकोण त्रिभुज ले लेता हूँ, ठीक है। चलिए तो मैं यहाँ पर समकोण त्रिभुज ले लिया, यहाँ पे कोण बी समकोण है और यहाँ पे मैं नाम दे देता हूँ ए और यहाँ पे नाम दे देता हूँ सी। तो ये त्रिभुज ए बी सी हो गया जिसका कोण बी समकोण है। ए बी बराबर में 24 सेंटीमीटर है, अच्छा बी सी बराबर में 7 सेंटीमीटर है। तो हमें इनका मान निकालना है, तो पहले हमें इसका कर्ण निकाल लेना होगा ए सी। चलिए तो ए सी बराबर में यहाँ क्या हो जाएगा, रूट अंडर ए बी का स्क्वायर और प्लस में बी सी का स्क्वायर हो जाएगा, यही ना हो जाएगा रूट अंडर 24 का स्क्वायर और प्लस में यहाँ 7 का स्क्वायर। तो 24 का स्क्वायर यहाँ 576 और 7 का स्क्वायर उनचास हो जाएगा। दोनों को जोड़ देंगे तो यहाँ रूट अंडर 625 आ जाएगा, जो कि 25 का स्क्वायर है। तो 25 सेंटीमीटर आ गया आपका कर्ण, ठीक है। अब देखिए हमें पहले में क्या कह रहा है, साइन ए और कॉस ए निकालना है। तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा में कर्ण। अच्छा कॉस निकालना होगा तो कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटा में कर्ण, यही ना होता है जी। तो पहले में देखिए हमें निकालना है साइन ए, तो कोण जब आपका यह होगा तो लंब आपका बी सी और कर्ण आपका ए सी हो जाएगा, समझ रहे हैं ना। यानी कहने का मतलब कि आ जाएगा 7 सेंटीमीटर बटा में 25 सेंटीमीटर, सेंटीमीटर सेंटीमीटर कट जाएगा, सात बटा पच्चीस यहाँ से इसका मान आ जाएगा। अच्छा कॉस ए भी निकालना है, तो कॉस ए जब यह कोण है तो यह लंब ये आधार हो जाएगा ए बी और बटा में कर्ण तो आपका वही रहेगा ए सी, यानी कि 24 सेंटीमीटर बटा में 25 सेंटीमीटर, सेंटीमीटर सेंटीमीटर काट देंगे, 24 बटा पच्चीस आ जाएगा। दूसरे क्वेश्चन में देखिए साइन सी और कॉस सी का मान कर रहा है, तो जब ये कोण लेंगे तो लंब आपका ये हो जाएगा ए बी और कर्ण आपका ए सी, तो यहाँ पे हो जाएगा 24 सेंटीमीटर बटा में 25 सेंटीमीटर, यहाँ से सेंटीमीटर सेंटीमीटर काट देंगे, 24 बटा पच्चीस इसका मान आ गया। अच्छा अब हमें निकालना है कॉस सी, तो कॉस सी का, तो यह कोण लेंगे तो आधार आपका यह ना हो जाएगा बी सी और कर्ण आपका हो जाएगा ए सी, सात सेंटीमीटर बटा में पच्चीस सेंटीमीटर, सेंटीमीटर सेंटीमीटर कर दिए, यहाँ से सात बटा पच्चीस इसका मान आएगा। तो हमने सभी मान निकाल दिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिए, कह रहा है यदि पंद्रह कॉट ए बराबर में आठ, तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं कि नहीं, कॉट ए बराबर में आठ बटा पंद्रह, तो हमें साइन ए और सेक ए का मान ज्ञात करने के लिए कह रहा है। तो मैं यहाँ पर पहले ए क्या कर लेता हूँ, समकोण त्रिभुज बना लेता हूँ इस तरह से। ये आपका समकोण त्रिभुज हो गया, यह एंगल ए हो गया, इसका नाम बी और इसका नाम सी देते हैं। तो हम लोग जानते हैं आपका जो फॉर्मूला होता है कॉट के लिए, तो हम लोग जानते हैं कि कॉट थीटा बराबर होता है आधार बटा में लंब, आधार बटा लंब। तो यह कोण है तो यह लंब होगा, यह आधार होगा, तो यहाँ पे हो जाएगा ए बी बटा में बी सी, आधार बटा में लंब। तो यहाँ से हम लोग मान लेंगे, माना ए बी बराबर में आठ के और बी सी बराबर में पंद्रह के, ठीक है। तो ये आपका पंद्रह के हो गया और ये आपका आठ के हो गया। हम लोग ए सी पहले निकालते हैं, तो रूट अंडर ए बी का स्क्वायर प्लस में बी सी का स्क्वायर हो जाएगा। तो ए बी यानी कि आठ के का स्क्वायर और प्लस में बी सी पंद्रह के का स्क्वायर, सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा चौंसठ के स्क्वायर और यह हो जाएगा आपका ए दो सौ पच्चीस के स्क्वायर। दोनों को जोड़ देंगे तो यहाँ से आ जाएगा रूट अंडर दो सौ नवासी के स्क्वायर, जो कि सत्रह का स्क्वायर होता है, तो सत्रह के हो जाएगा, यह आपका सत्रह के हो जाएगा कर्ण। अब हमें क्या निकालना है, साइन ए और सेक ए। तो साइन थीटा बराबर फॉर्मूला जानते हैं, लंब और बटा में कर्ण, यही ना होता है फॉर्मूला। तो साइन ए बराबर में क्या हो जाएगा, तो साइन ए बराबर में हो जाएगा लंब आपका हो जाएगा बी सी और कर्ण हो जाएगा आपका ए सी, यानी कि पंद्रह के और बटा में सत्रह के, के से के काट देंगे, पंद्रह बटा सत्रह आ जाएगा। अच्छा, पंद्रह बटा सत्रह इसका मान आ गया। अब देखिए, अब हमें सेक ए निकालना है, तो सेक थीटा बराबर जानते हैं हम लोग क्या होता है जी, तो कर्ण और बटा में आधार, ये होता है इसका फॉर्मूला। तो यहाँ से सेक ए बराबर कर्ण क्या हो जाएगा ए सी और आधार हो जाएगा आपका ए बी। तो यहाँ पे सत्रह के और बटा में आठ के, तो यहाँ के से के काट देंगे, यहाँ पे सत्रह बटा आठ इसका आंसर हो जाएगा। समझ गए। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखिए, कह रहा है एक समकोण त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, यदि टेन ए बराबर वन तो सत्यापित कीजिए कि two sine A cos A equal to one होगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पर एक समकोण त्रिभुज ले लेते हैं, इसका एंगल यहाँ ए देते हैं, यहाँ बी समकोण है और यहाँ सी नाम देते हैं। तो देख रहे हैं ना फिगर में त्रिभुज ए बी सी हो गया जिसका कोण बी समकोण है। अच्छा, अब हमारे पास यहाँ दिया है कि टेन ए का मान वन है, इसके बटा में कुछ नहीं तो वन दे सकते हैं ना। तो ये क्या होता है इसका फॉर्मूला, लंब बटा आधार, यानी कि बी सी बटा ए बी हो जाएगा।
यह कोण है तो लंब ये होगा, आधार ये ना होगा। हम लोग जानते हैं टेन थीटा बराबर होता है लंब और बटा में आधार। चलिए तो यहाँ से मान लेना होगा, माना आपका बी सी जो है के हो जाएगा और ए बी भी जो है वो भी के ले लेंगे, ये भी के और ये भी के। तो यहाँ से ए सी बराबर में क्या आ जाएगा, root under A B square plus में बी सी स्क्वायर, यानी root under K square plus में के स्क्वायर, यानी root under two K square, यानी यहाँ से आ जाएगा रूट टू के। ठीक है, चलिए ये आपका आ गया रूट टू के। अब देखिए हमें साइन ए और कॉस ए का मान निकाल के रखना होगा ना, यहाँ जरूरत उसी की है। तो हम लोग पहले साइन थीटा के फॉर्मूले की बात करें तो होता है लंब और बटा में कर्ण। तो इसी के अकॉर्डिंग अगर मैं यहाँ निकालना चाहूँ साइन ए, तो यहाँ से लंब आपका हो जाएगा बी सी और कर्ण आपका हो जाएगा ए सी, यानी कि के बटा में रूट दो के, के से के यहाँ काटेंगे एक बटा रूट दो आ गया। अच्छा कॉस की बात करेंगे तो कॉस थीटा बराबर होता है आधार और बटा में कर्ण। तो यहाँ से अगर मैं बात करूँ कॉस ए की तो आधार आपका ए बी हो जाएगा और कर्ण आपका ए सी हो जाएगा। तो यहाँ भी के बटा में रूट दो के, के से के काट देंगे एक बटा रूट दो इसका भी माना गया। अब एल एच एस लो, एल एच एस में क्या है आपका two sine A cos A और इसी के बराबर में हमें वन प्रूव करना है। तो चलिए इसको सिंप्लीफाई करके देखते हैं। टू साइन ए का वैल्यू यहाँ पे एक बटा रूट दो और के कॉस ए का भी value one by root two, तो two into one by root दो में रूट दो से गुना होगा दो, दो से दो काट देंगे एक आ गया, तो एक आपका आर एच एस ही ना है, तो बराबर हो गया, हमने साबित करके दिखा दिया, समझ गए। अगला क्वेश्चन देखिए पैंतीस नंबर, कह रहा है त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है। मैं यहाँ पे एक त्रिभुज बना लेता हूँ ए बी सी, ठीक है, जिसका कोण बी जो है समकोण कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं नाम देता हूँ ए और इसे देता हूँ सी, ठीक है, ए बी सी हो गया जिसका बी समकोण है। अच्छा टेन ए बराबर दिया है तो टेन एंगल यह लिया है तो ये आपका लंब हो जाएगा, यह आपका आधार हो जाएगा, ये कर्ण हो जाएगा। तो हमारे पास दिया है इस त्रिभुज में कि टेन ए बराबर क्या है, एक बट्टा रूट तीन है। त्रिभुज ए बी सी में एंगल बी 90 है और टेन ए बराबर एक बट्टा रूट तीन दिया है, तो यहाँ हो जाएगा यह आपका क्या बी सी और बटा में आपका ए बी, क्योंकि हम लोग जानते हैं फार्मूला टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब और बटा में आधार, यही ना होता है। चलिए तो यहाँ पे हम लोग मान लेंगे, माना बी सी बराबर में के और ए बी बराबर, देखो इसको बनाने का और भी तरीका है, कोण से भी बना सकते हैं, लेकिन हमें उससे भी मतलब नहीं, हम लोग त्रिकोणमितीय अनुपात ही देखे हैं, उन्हीं अनुपातों के मदद से ही P by S B by S जो भी हम लोग देखे उन्हीं के अनुपात से, उन्हीं के मान से हमें इसे सॉल्व करके दिखाना है। ये आपका रूट तीन के हो जाएगा, तो ये आपका के और यह आपका रूट तीन के, तो हम लोग ए सी निकाल लेते हैं, तो ए सी बराबर रूट अंडर ए बी का स्क्वायर प्लस में बी सी का स्क्वायर हो जाएगा, यानी रूट अंडर रूट थ्री के का होल स्क्वायर और प्लस में के का स्क्वायर। तो यहाँ से देखो क्या होगा, यहाँ थ्री के स्क्वायर और प्लस में के स्क्वायर, यानी यहाँ से root four k square, root four k square का मतलब हो गया कि टू के हो जाएगा, वह टू के हो जाएगा, तो यह टू के आ गया। अब देखिए इसके बाद हमें इन सब का मान निकालना, तो इसका मान निकालने के लिए मुझे यहाँ पर क्या क्या करना होगा, साइन ए कॉस ए और साइन सी और कॉस सी, इनका मान निकालना होगा। तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं साइन थीटा बराबर में लंब और बटा में कर्ण, और कॉस थीटा बराबर में आधार बटा में कर्ण। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। पहले हम लोग साइन ए की बात करते हैं, तो साइन ए यह कोण है तो लंब आपका हो जाएगा बी सी और कर्ण आपका हो जाएगा ए सी, यानी कि के बटा में टू के, के से के काट देंगे एक बटा दो आ गया। अच्छा, अब साइन ए हो गया, अब कॉस ए भी निकाल लेते हैं। तो यह कोण लेंगे तो आधार हो जाएगा आपका ए बी और कर्ण हो जाएगा आपका A C. Cos A cos theta होता है ना आधार बटा कर्ण, तो यहाँ पे रूट तीन के बटा में के, के से के कट जाएगा, बटा में क्या है दो के है ना, ए सी आपका दो के है, तो यहाँ से आ जाएगा रूट तीन बटा में दो। ठीक है, अब देखिए, अब इसके बाद हम लोग निकालते हैं साइन सी और कॉस सी, इसी इन्हीं चारों का मान चाहिए हमें। यह कोण लेते हैं, तो यह कोण लेंगे तो आपका लंब आपका हो जाएगा ए बी और आपका कर्ण हो जाएगा ए सी, तो रूट तीन के बटा में दो के, के से के काट देंगे रूट तीन बटा दो आ जाएगा। कॉस सी निकालते हैं, तो यह कोण लेंगे तो आधार आपका यह होगा बी सी और कर्ण आपका ए सी, यानी कि के बटा में दो के, के से के काट देंगे एक बटा दो आएगा। अब एक एक करके निकालते हैं, तो पहले में क्या रहा है sine A cos C plus cos A sine C, इसी का मान निकालना है। देख लो sine A cos C plus cos A sine C का मान निकालना है। तो चलिए अब इन सभी मानों को रख देते हैं जो जो हमने निकाले हैं। तो देखिए यहाँ पर साइन ए का मान है एक बटा दो, कॉस सी का मान है एक बटा दो प्लस कॉस ए का मान है रूट तीन बटा दो और साइन सी का मान है रूट तीन बटा दो। इनको सॉल्व करते हैं, एक बटा चार प्लस में यहाँ तीन बटा चार होगा, एलसीएम लेंगे चार, एक प्लस तीन यानी कि चार बटा चार कट के मान एक आ जाएगा। फिर सेकंड वाले में क्या कह रहा है, तो सेकंड वाले में निकालने के लिए कह रहा है यहाँ देखिए cos A cos C minus sine A sine C, ठीक है, cos A cos C minus sine A sine C. चलिए तो यहाँ पे रखते हैं सभी मानों को। तो यहाँ देखिए कॉस ए का वैल्यू यहाँ से देखो रूट तीन बटा दो गुना में कॉस सी का वैल्यू देखो एक बटा दो माइनस साइन ए का वैल्यू देखो इसी में यहाँ पे एक बटा दो और साइन सी का वैल्यू देखो रूट तीन बटा दो। चलिए अब इसे सॉल्व करते हैं यहाँ पर, तो दोनों तो सेम ही हो जाएगा, रूट तीन बट्टा चार यहाँ भी और माइनस रूट तीन बट्टा चार यहाँ भी, कट के यहाँ जीरो आ जाएगा। तो एक का मान वन आ गया और दूसरे का जीरो आ गया, समझ गए। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखिए, यदि एंगल ए और एंगल बी न्यून कोण है जहां कॉस ए बराबर कॉस बी, तो हमें यह साबित करके दिखाना है। तो मैं यहाँ पे एक समकोण त्रिभुज ले लेता हूँ, यहाँ पे ये एंगल सी हो जाएगा क्योंकि ए और बी यहाँ न्यून कोण है, ठीक है। तो यहाँ पे दिया है हमारे पास कि त्रिभुज ए बी सी में एंगल ए और एंगल बी, एंगल बी न्यून कोण है, न्यून कोण है, ठीक है। और कॉस ए बराबर में दिया है कॉस बी, कॉस ए किसके बराबर है, कॉस बी के बराबर है, ठीक है। तो हमें सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, सिद्ध करना है एंगल ए एंगल बी के बराबर है, ठीक है। हम लोग यहाँ पे एक रचना की है, रचना माना हमने क्या किया रचना में, माना लिखने की जरूरत नहीं है, मैं लिख देता हूं कि त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है, त्रिभुज है जिसका एंगल सी समकोण है, कोण सी क्या है, समकोण है, तथा एंगल ए और एंगल बी न्यून कोण है, ठीक है। चलिए तो अब इसके बाद देखिए इसका प्रमाण हमारे पास दिया हुआ है कि कॉस ए जो है ना कॉस बी के बराबर है। तो अगर यह कोण लेते हैं तो हम लोग जानते हैं चूंकि फॉर्मूला कॉस थीटा बराबर आधार और बटा में कर्ण होता है, तो यह एंगल लेते हैं तो आधार आपका ए सी हो जाएगा और कर्ण आपका ए बी हो जाएगा। और कॉस बी यानी यह कोण लेते हैं तो आधार आपका बी सी हो जाएगा और कर्ण आपका ए बी हो जाएगा। तो यहाँ ए बी से ए बी काट देंगे तो यहाँ फाइनली ए सी किसके बराबर आ गया, बी सी के। तो सोचो जब यह ए सी इस बी सी के बराबर हो गया तो यह दोनों कोण बराबर नहीं हो जाएंगे क्योंकि ये त्रिभुज समद्विबाहु हो गया। तो हम लोग जानते हैं यहाँ पे लिख सकते हैं कि एंगल ए एंगल बी के बराबर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि त्रिभुज में समान भुजाओं के सम्मुख कोण, सम्मुख कोण बराबर होते हैं, बराबर होते हैं, समझ गए ना। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन दिया था मैंने, आपको बता दिया, साबित करके दिखा दिया, ये आपका प्रमाणित हो गया, ठीक है। अब देखिए बचे हुए कुछ क्वेश्चन हैं उनको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं, आगे के वो थोड़े अलग हैं, उनको अगले वीडियो में देख लेंगे। इस वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड कर देते हैं। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है PATH FINDER CLASSES CHAPRA, PATH FINDER CLASSES CHAPRA. दूसरा है आपका Bharati Bhawan Ravikant sir, Bharati Bhawan Ravikant sir. और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे PATH FINDER CLASSES CHAPRA को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे।